Hello, beingenglishclasses में आपका फिर से एक बार स्वागत है। चलिए चलते हैं हमारे लेसन की तरफ, व्हाट नेचर टीचेस अस। इसके पहले अगर आप लोगों ने पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 और पार्ट 4 वीडियोस जो मैंने अपलोड किए यूट्यूब पर, अगर आप लोगों ने नहीं देखी हो, सबसे पहले आप वो वीडियोस पहले देख लें, फिर ये वाला जो वीडियो है पार्ट 5 आप देख लें। इससे आपको बहुत सारा नॉलेज मिलेगा और आप एक वीडियो से दूसरे वीडियोस को कनेक्ट कर पाओगे और अपने नॉलेज को लिंक कर पाओगे। आज हम जो बात करने वाले हैं वो है व्हाट नेचर टीचेस अस, हमें जो नेचर है वो क्या सिखाता है, right. Today at a time of multiple crisis. Multiple crisis का मतलब अलग-अलग टाइप के जो प्रॉब्लम्स आती है, आपदा आती है। क्राइसिस का मतलब होता है आपदा। Today at a time of multiple crisis. अब मल्टीपल क्राइसिस, अ, कौन से कौन से हो सकते हैं? वो फ्लड हो सकते हैं, वो एक, अ, फेमाइन के रूप में हो सकते हैं, ड्रॉट्स या इस तरह के कोई अर्थक्वेक, सुनामी, ये सारे के सारे मल्टीपल क्राइसिस हो सकते हैं। और दूसरे मल्टीपल क्राइसिस ये भी हो सकते हैं जैसे कि कोई इकोनॉमिक डिफ्लेशन या इन्फ्लेशन और ये सारी चीज़ें। इकोनॉमिक इन्फ्लेशन का मतलब होता है जब प्राइस बढ़ जाती है, सारी चीज़ों की प्राइस बढ़ जाती है। ये भी एक टाइप का प्रॉब्लम है हमारे इंडिया के लिए। इन्फ्लेशन यानी प्राइस अगर सारे चीज़ों के भाव बढ़ जाएँ तो इसे कहते हैं इन्फ्लेशन। इंटेंसिफाइड बाय ग्लोबलाइजेशन। और ये जितने भी क्राइसिस, जितने भी प्रॉब्लम्स जो हो रही है वो क्यों हो रही है? वो ग्लोबलाइजेशन की वजह से हो रही है। इसका जो मुख्य कारण है वो ग्लोबलाइजेशन है। असल में ग्लोबलाइजेशन का मतलब होता है जब आसपास की कंट्रीज़ के साथ में जब हम अच्छी तरह से कांटेक्ट कर पाए और उनसे नज़दीकियाँ बना पाए, इसे ग्लोबलाइजेशन कहते हैं। अब समझो, मैं यहाँ पर एक एग्जांपल देता हूँ आप लोग को। यहाँ बैठे-बैठे अगर आप अमेरिका से कुछ चीज़ें खरीद रहे हो, वहाँ की कंपनी से आप कांटेक्ट में हो और वहाँ से कोई चीज़ें खरीद रहे हो, तो इसे कहते हैं ग्लोबलाइजेशन। और यह हो सकता है कि आप अपने यहाँ से कोई चीज़ कि-, किसी और कंट्री में बेच रहे हो, तो इसे ग्लोबलाइजेशन कहते हैं। इन अदर वर्ड्स अगर ये कहा जाए तो ग्लोबलाइजेशन का मतलब होता है जब आप बा-, बाहर के फॉरेन कंट्रीज़ के साथ में, अ, या कंपनीज के साथ में जब कनेक्ट होते हो, और इसे कहते हैं globalisation. We need to move away from the paradigm of nature has dead matter. हमें ये जो हमने जो हमारा एक छवि बनाई है नेचर की कि ये जो अर्थ है, ये जो नेचर है, ये, अ, एक डेड मैटर है। अब एक्चुअली अपने को ये जो धरती है जिसे हमने पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है और, और, अ, मुर्दा बना दिया है, हमें इसे बदलना होगा। We need to move to an ecological paradigm and for this the best teacher is nature herself. In other words मैं ये कहूँ तो हमें इकोलॉजी के लिए कुछ इकोलॉजी यानी, अ, पर्यावरण के लिए कुछ करना चाहिए। ये तभी मुमकिन हो सकता है जब हम जो चीज़ें हम लोगों ने नेचर से सीखी है उसे अगर अमल में लाना शुरू कर दे तो। The earth university teaches earth democracy.
अर्थ यूनिवर्सिटी ये नवधान्य फार्म जिसे vandana shiva ने शुरू किया था 1994 में, उसी नवधान्य फार्म में ये अर्थ यूनिवर्सिटी को बिल्डअप या क्रिएट कंस्ट्रक्ट किया गया है। जिस तरह से कोई और यूनिवर्सिटीज़ जो होती हैं हमारे कॉलेजेस की, उसी तरह से ये एक अर्थ यूनिवर्सिटी है जो vandana shiva ने स्टार्ट किया था। अब इस यूनिवर्सिटी में क्या सिखाया जाता है? इस यूनिवर्सिटी में सिखाया जाता है earth democracy, which is the freedom for all species to evolve within the web of life. अब इस यूनिवर्सिटी में सबसे पहली चीज़ तो ये सिखाई जाती है कि हमें एक दूसरे के साथ में मिलजुल कर रहना चाहिए, एक दूसरे की जो जीवन शैली होती है इसमें हमें हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए, which is the freedom for all species. हमें इस अर्थ, इस अर्थ यूनिवर्सिटी में सबसे पहले जो सिखाया जाता है वो है कि हमें दूसरे जानवरों को आज़ादी देनी चाहिए, freedom for all species to evolve within the web of life. अब इस वेब ऑफ लाइफ का मतलब होता है जो हमारे जीवन शैली से कनेक्टेड है, जितने भी जानवर जो हमें, हमें, अ, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हमें इम्पैक्ट करते हैं, अ, इन सबको हमें एक मिलजुल कर एक साथ हमें उन्हें रहना चाहिए, रखना चाहिए और इन्हें उनकी जो आज़ादी है वो उन्हें देनी चाहिए। And the freedom and responsibility of human beings. हमें इस अर्थ डेमोक्रेसी में, अर्थ यूनिवर्सिटी में ये भी सिखाया जाता है कि हमें इंसान होने के नाते हमें दूसरे जानवरों की फ्रीडम और रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में सोचना चाहिए और हमारी एक ज़िम्मेदारी है जो हमें निभानी होती है वो जानवरों को लेकर। As members of the earth family to recognise, protect and respect the rights of the other species. इस अर्थ यूनिवर्सिटी के मेंबर होने के नाते हमें सबसे पहले ये चीज़ देखनी चाहिए कि हमें प्रोटेक्ट करना चाहिए, रिस्पेक्ट करना चाहिए। दूसरे जानवर होते हैं, दूसरे जो जीव जंतु होते हैं या इनकी लाइफ को रिस्पेक्ट करना चाहिए, रिकग्नाइज़ करना चाहिए, समझना चा-, समझना चाहिए। Earth democracy is a shift from anthropocentrism. Anthropocentrism का मतलब होता है ये, अ, ह्यूमन सेंटर्ड है, यानी ये जो कुछ भी होता है ये इंसान के लिए, ये सेंट्रिज्म यानी केंद्रित, इंसान पर केंद्रित किया गया इस तरह से। जी हमारी जो जीवन शैली है वो इंसान को लेकर या इंसान के फ़ायदों को लेकर हम सेंटर्ड हैं, हम केंद्रित हैं। हमें क्या करना चाहिए, हमें इसे शिफ्ट, हमें बदलना चाहिए। अब हमें हमारे बारे में नहीं सोचना चाहिए, इंसान के बारे में सोचने से ज़्यादा हमें इकोलॉजी के बारे में, पर्यावरण के बारे में और उस पर्यावरण में रहने वाले जो जीव जंतु हैं उनके बारे में, उन, उनके भलाई के बारे में हमें सोचना चाहिए, ताकि वो भी इस पर्यावरण में जीने का हक मिल सके उन्हें और आज़ादी के साथ रह सके हमारे साथ में। And since we all depend on the earth, Earth democracy translates into human rights to food and water, to freedom from hunger and thirst. Earth democracy translates into human rights to food and water. Earth democracy का मतलब क्या होता है कि हमें खाने पीने का हक, टू फ्रीडम फ्रॉम हंगर, और जो भूखमरी से आज़ादी, एंड थर्स्ट, भूखमरी और प्यास से आज़ादी। Because the Earth University is located at Navdanya, a biodiversity farm, participants learn to work with the living seeds, living soil, and the web of life. Participants include farmers, school children, and people from across the world. Two of our most popular courses are the AZ of Organic Farming and Agroecology and Gandhi and Globalization. अब इस नवधान्य अर्थ यूनिवर्सिटी जो है ये एक्चुअली नवधान्य फार्म में सेटअप की गई थी और वहाँ के जो पार्टिसिपेंट्स थे ये जो भाग जो भाग लेने वाले यूनिवर्सिटी में जो एडमिशन लेने वाले जो लोग थे वो थे कोई किसान या स्कूल जाने वाले बच्चे या और कोई इंसान जो दूसरे कंट्री से आते हैं वहाँ पर या फॉरेन कंट्री से वहाँ पर आते हैं। तो ये जो अर्थ यूनिवर्सिटी थी ये काफ़ी फेमस थी इस मामले में कि लोगों को कैसे, हम कैसे जीना चाहिए जिससे हमें दूसरों को तक, हमारे जीने की वजह से, हमारे रहन सहन की वजह से दूसरों को तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। ठीक है। Two of our most popular courses, इस अर्थ यूनिवर्सिटी में दो कोर्सेज ऑफ़र किए गए थे या सिखाए जाते थे। सबसे पहले कोर्स का नाम था the A Z of organic farming and agro ecology, ये पहला कोर्स था। दूसरे कोर्स का नाम था गांधी एंड ग्लोबलाइजेशन। अब यूनिवर्सिटीज़ में आप लोग आप लोग देखोगे कि एक बहुत बड़ा एक ज्ञान का भंडार है ये, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ में सिर्फ एक तरीके की नॉलेज नहीं दी जाती है, हर तरीके की नॉलेज दी जाती है। लाइफ साइंस हो, कॉमर्स हो, साइंस हो या अलग अलग टाइप के सब्जेक्ट से सिखाए जाते हैं वहाँ पर यूनिवर्सिटी में। ठीक उसी तरह से इस यूनिवर्सिटी में भी the A Z of organic farming and agro ecology और गांधी एंड ग्लोबलाइजेशन, ये दो कोर्सेज सिखाए जाते थे। एग्ज़ाम में ये आ सकता है कि what are the courses that have been offered by Earth University in Navdanya farm. तो ये दो जो कोर्सेज है आपके ध्यान में रखने हैं। अब दूसरी बात ये है कि because the Earth University is located at Navdanya farm, a biodiversity farm. अब ये जो फार्म था, ये जो फार्म यानी कि जो नवधान्य फार्म था, ये एक बायोडाइवर्सिटी फार्म था। इसका मतलब ये हुआ कि इस पर्टिकुलर फार्म में जो जानवर भी मौजूद रहते थे और ये जानवर एक दूसरे के साथ में घुल मिल कर रहते थे, पर्यावरण के साथ मिलजुल कर और इंसानों के साथ मिलजुल कर। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर मैं ऐसा कहूँ कि यहाँ पर इस फार्म के अंदर कुछ ऐसे जानवर थे जैसे कि वन्य जीवन जानवर जो होते हैं, जैसे कि डियर वगैरह या और कोई और जानवर हो सकते हैं शायद। ओके, तो participants learn to work with living seeds. इस यूनिवर्सिटी में जो पार्टिसिपेंट्स थे वहाँ पर, जो जिन्होंने वहाँ पर एडमिशन लिया था, उन्हें सीड्स के बारे में काफ़ी नॉलेज दी गई थी। The centre of attraction, the centre of learning of Navdanya farm, यानी कि नवधान्य फार्म में ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो सिखाई जाती थी वो लिविंग सीड्स के बारे में। अब लिविंग सीड्स क्यों कहा है इसको? लिविंग सीड्स इसलिए कहा है कि ये जो सी नवधान्य फार्म के जो लोगों का मानना ये था कि ये जो बीज है, एक्चुअली ये बीज दिखाई दे दिखता है, ये बीज ऐसा दिखाई दे जैसे कि इसमें कोई जान ना हो। नवधान्य फार्म के जो लोग थे वहाँ पर जो काम करते थे और वहाँ पर जो सीख रहे थे, उनका मानना ये था कि ये जो बीज है ये जानदार है, यानी अगर आप उसे ज़मीन में उसे बोओगे तो वो ऑब्वियसली एक जानदार प्लांट के रूप में उभर कर आएगा। लिविंग सीड्स, लिविंग सॉइल, बस ना कि सिर्फ लिविंग सीड्स ही नहीं, बट इनका मानना ये था कि सिर्फ बीज ही जानदार नहीं बल्कि जो मिट्टी है वो भी जानदार है, and the web of life. तो ये बहुत सारी चीज़ें डेमोक्रेसी के मामले में जो नवधान्य फार्म के जो लोगों को सिखाई जाती थी। असल में इन शॉर्ट अगर मैं ये बताऊँ तो अर्थ डेमोक्रेसी का मतलब ये होता है कि एक ही सारे, जिस तरह से हम इंडिया में अलग अलग टाइप के जो लोग हैं जो हम रहते हैं यहाँ पर, जो अलग अलग बैकग्राउंड से आते हैं, तरह तरह के लैंग्वेजेस बोलते हैं और रिलीजन को फॉलो करते हैं और फाइनेंशियल बैकग्राउंड है और culture and tradition. In short ये बोलूँ कि हमारे यहाँ पर कुछ ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन स्टेट्स है, राइट। हम सब तरह तरह के स्टेट से बिलोंग करते हैं, हम अलग अलग स्टेट से बिलोंग करते हैं। इंडिया में बहुत सारे स्टेट्स हैं और इन स्टेट्स के जो जो वहाँ के जो कल्चर है, ट्रेडिशन है, काफ़ी अलग है एक दूसरे से। लेकिन फिर भी एक ऐसी चीज़ है जो हमें एकजुट करती है, वो है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन। इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन डेमोक्रेटिक है, जैसे for the people, by the people and to the people, right. तो इसी तरह से जो अर्थ डेमोक्रेसी है, अर्थ डेमोक्रेसी का मतलब अब जो अर्थ यूनिवर्सिटी है वो अर्थ डेमोक्रेसी कॉन्सेप्ट को फॉलो करती है। इसका मतलब ये कि ये आपसी भाईचारा इंसानों और जानवरों में जिस तरह से हम इंसान एक दूसरे के साथ में मिलजुल कर रहते हैं, उसी तरह से अर्थ डेमोक्रेसी हमें ये सिखाती है कि हमें जानवरों के साथ में भी मिलजुल कर रहना चाहिए और वो उनको प्रोटेक्ट करना चाहिए और उनकी जो राइट्स है, उनका जो हक है आज़ादी का, वो उन्हें दिलाना चाहिए। तो अगर आपको समझ में आ गया तो हम आगे बढ़ते हैं। The poetry of the forest. The Earth University is inspired by Rabindranath Tagore, India's national poet and a Nobel Prize laureate. Earth University किसने सेटअप सेटअप किया था, किसने बनाया था? ये vandana shiva ने बनाया था, वो भी नवधान्य फार्म में। लेकिन इसकी जो प्रेरणा vandana shiva को मिली थी वो कहाँ से मिली थी? रविन्द्रनाथ टैगोर से, क्योंकि रविन्द्रनाथ टैगोर एक ऐसे सबसे पहले इंसान थे vandana shiva से भी पहले, जिन्होंने ये जो कॉन्सेप्ट है पेड़ों के बीच और और पर्यावरण के बीच में रहकर कोई चीज़ सीखना, क्योंकि रविन्द्रनाथ टैगोर का कुछ ऐसा मानना था कि उन्हें जो उस ज़माने में जो ब्रिटिशर्स थे और उनकी जो शिक्षण पद्धति थी वो उन्हें मान वो उनको मानते नहीं थे, ब्रिटिश एजुकेशन सिस्टम के ख़िलाफ़ थे वो। तो उन्होंने क्या सोचा कि उन्होंने एक शांति निकेतन नाम का एक स्कूल स्टार्ट किया वेस्ट बंगाल में, जहाँ पर जो बच्चे वहाँ पर पढ़ने के लिए आते थे वो जंगलों में पेड़ों के बीच रहकर वो और पेड़ों के बीच में रहकर वो सीखते थे। इससे रविन्द्रनाथ टैगोर का मानना ये था कि जो बच्चे इस तरह से पढ़ेंगे तो उनके जो भौतिक विकास है और उनका जो मानसिक विकास है वो अच्छा होगा और जो शिक्षण उन्हें मिलेगा, जो शिक्षा उनको मिलेगी वो उच्च स्तर की शिक्षा मिलेगी। इंडियाज़ नेशनल पोइट, उनको नेशनल पोइट कहा जाता है और वो नोबेल प्राइज़ विनर भी थे। Tagore started a learning center in Shanti Niketan in West Bengal, India, has a forest school, both to take inspiration from nature and to create an Indian cultural renaissance. ये स्कूल जो खोलने का कारण ये था कि उस ज़माने में जो लोग थे वो तितर-बितर हो गए थे। वो सारे लोगों को एकजुट करके ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए, तैयार करने के लिए शांति निकेतन स्टार्ट किया गया था। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि जो रविन्द्रनाथ टैगोर था उसने शांति निकेतन नाम का एक स्कूल स्टार्ट किया था वेस्ट बंगाल में, जो कि एक जंगलों के बीच में था और उस स्कूल को एक सेंटर ऑफ लर्निंग का दर्जा दिया गया था, यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया था। तो आप समझ सकते हैं कि ये स्कूल कितना फेमस हुआ होगा उस ज़माने में। The school became a university in 1921। 1921 में ये स्कूल को यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया, growing into one of the India's most famous centres of learning. आगे जाकर जब ये स्कूल यूनिवर्सिटी बनती है और ये स्कूल जो है वो सारे स्कूल स्कूलों की सेंटर ऑफ लर्निंग बनती है, यानी कि ये आप समझ सकते हो कितना इम्पोर्टेंट हुआ रहेगा, कितनी इम्पोर्टेंट स्कूल रही होगी ये उस ज़माने में, जिसे स्कूल होने के बाद यूनिवर्सिटी का दर्जा मिले और सेंटर ऑफ लर्निंग का दर्जा मिले। Today just as in Tagore's time we need to turn to nature. Need to turn to nature का मतलब हुआ कि हमें फिर से पर्यावरण या प्रकृति की तरफ रुख करना चाहिए ताकि हम अपनी उन्नति कर सके। And the forest for lesson in freedom. जैसे कि ये लेसन का जो टाइटल है वो कहता है I learn from the forest. अभी जो vandana shiva है उन्होंने प्रकृति से, जंगलों से क्या सीखा, पेड़ पौधों से क्या सीखा, वहाँ के जो जंगल कानून जो कहते हैं उनसे क्या सीखा, राइट, वो सारी चीज़ें इसमें discuss की गई। जो जंगलों से, पेड़ पौधों से, जानवरों से क्या क्या सीखा, वो सारी चीज़ें भीड़ से दूर जाकर जंगलों में जाने से जो नॉलेज हासिल किया गया है, उस नॉलेज की वजह से आज इंडिया इतना आगे है आइडियाज़ के मामले में। The peace of the forest. और इसीलिए और इसीलिए आप लोग देखोगे ना, जो भी ऋषि मुनि या बड़े बड़े साधु संत जो भी होते हैं, जो भी होते हैं, वो हमेशा हिमालय जैसे पहाड़ों पर जाते हैं ताकि वहाँ जाकर तपस्या करें और वहाँ से जो भी नॉलेज हासिल कर सके। वो मेडिटेशन वगैरह करते हैं और मेडिटेशन से बहुत सारी चीज़ें उन्हें हासिल होती है। इसीलिए कहा जा, इसीलिए देखा जाता है कि जब भी कोई साधु संत हो, वो हमेशा लोगों लोगों से दूर, भीड़ से दूर, अपने लोगों को छोड़कर वो हिमालय जैसे बड़े बड़े पहाड़ों पर जाकर वहाँ पर बसते हैं और वहाँ पर तपस्या, मेडिटेशन वगैरह करते हैं ताकि वो कुछ ज्ञान हासिल कर सके, नॉलेज हासिल कर सके। और फिर जब वो नॉलेज उन्हें मिलती है तो वो नॉलेज को वो आ, लोगों में आकर वापस फैलाते हैं। इंसान तरक्की तभी करता है जब उसे अंदरूनी खुशी और सुकून हासिल हो। इंसान हमेशा सुकून की तलाश में दूर दूर पहाड़ों, नदियाँ, जंगलों में जाकर वहाँ पर बसते हैं। और अक्सर देखा गया है कि सुकून हमेशा शहरों में नहीं होता। आप लोग को तो पता होगा कि शहरों में बहुत सारा बहुत सारा आवाज़ होता है, बहुत सारा शोर शराबा होता है। तो इससे क्या होता है कि इंसान कंसंट्रेट नहीं कर पाता और वो जो सुकून हासिल करना चाहिए वो सुकून उसे वहाँ पर हासिल नहीं होता। इसीलिए अक्सर लोग क्या करते हैं, छुट्टियों में वो दूर पहाड़ियों पर जाते हैं ताकि वहाँ पर सुकून से रह सके, खुशी से रह सके। The peace of the forest has helped, क्योंकि जंगलों में काफ़ी सुकून होता है, तो ये जो सुकून है ये काफ़ी मददगार साबित हुआ हमारे इंसानियत के लिए। The the peace of the forest has helped the intellectual evolution of the man. आज इंसान ज़हनी तौर पर इतना इंटेलिजेंट क्यों है? क्योंकि उसे सुकून हासिल हुआ, और वो सुकून कहाँ से हासिल हुआ? वो जंगलों से हासिल हुआ। ठीक है, जब भी इंसान को तरक्की करनी होती है वो हमेशा जंगलों की तरफ दौड़ लगाता है ताकि सुकून के ज़रिए उनको नॉलेज हासिल हो जाए। The culture that has arisen from the forest has been influenced by the diverse processes of renewal of life which are always at play in the forest. जैसे कि टैगोर ने कहा कि जो इन जो सोसाइटी, जो सभ्यता, जो इंडियन सिविलाइजेशन है, यानी कि तौर तरीके, कल्चर, संस्कृति जो मिली है इंडिया को, वो जंगलों से मिली है। हैज़ बीन इन्फ्लुएंस्ड, इसका सबसे बड़ा असर diverse process of renewal of life का मतलब होगा which are always at the play in the forest. Forest में uh, जब जंगलों में आप लोग जाओगे तो जंगलों में आपको हर तरह के जानवर, पेड़ पौधे मिलेंगे जो काफ़ी जानदार होते हैं। Are always at play in the forest.
जो जंगल जंगल होता है वो हमेशा चलते रहता है और कुछ ना कुछ तो क्रियाएं वहाँ पर चलती रहती है, हरकत वगैरह चलती रहती है, कुछ ना कुछ हरकत वहाँ पर होती रहती है। Varying from species to species, और हर तरह के जानवर आप लोग को मिलेंगे वहाँ पर। स्पीशीज़ टू स्पीशीज़, अगर बंदर है तो बंदर में भी बहुत सारे कैटेगरीज है, बबून, गोरिल्ला, चिंपैंजी, राइट। तो स्पीशीज़ टू स्पीशीज़ एक ही जंगल में आपको हर तरह के जानवर वहाँ पर मिलेंगे, लेकिन वो सारे के सारे जो जानवर है एक दूसरे के साथ में काफ़ी मिलजुल कर रहते हैं और आ, मिल मिलजुल कर रहते हैं। From the season to season जंगल में हर तरह के मौसम होते हैं। In sight and sound and smell, जंगल में और क्या क्या चीज़ें होती है, कितना डाइवर्स है जंगल, यानी कि अलग अलग चीज़ों से भरा पड़ा है जंगल। इन साइट एंड साउंड, देखने में बहुत सारे अलग अलग टाइप के चीज़ें आपको देख सकते हो, अलग अलग नज़ारे देख, तरह तरह के नज़ारे आपको जंगलों में मिलते हैं और तरह तरह के आवाज़ें आप सुन सकते हो, अलग अलग जानवर के और परिंदों के आवाज़ आप सुन सकते हो। एंड स्मेल, आप जब जंगल में जाओगे तो वहाँ पर आपको तरह तरह की खुशबू, तरह तरह के फूल वगैरह और फल की खुशबू आप सूंघ सकते हो। तो एक ही जंगल में कितनी डाइवर्सिटी है। तो यही टैगोर हमें समझाना चाहते हैं कि जो संस्कृति हमें हासिल हुई है वो जंगल से हासिल हुई है, ऐसे जंगल से हासिल हुई है जो हर तरह के राज अपने में समाये हुए हैं। The unifying principle of life in diversity of democratic pluralism thus become the principle of Indian civilization. अभी जो इंडियन सिविलाइजेशन का सबसे बड़ा हिस्सा जंगल का, जंगल के जो तौर तरीके हैं वो हिंदुस्तानी सिविलाइजेशन का एक सबसे बड़ा हिस्सा बन चुका था। जैसे कि यूनिफाइंग प्रिंसिपल, अब जंगल में आप जाओगे तो मैंने आपको बताया था कि जंगल में हर तरह के जानवर मिलते हैं, एक ही पानी के चश्मे से आ, हर तरह के जानवर आकर वहाँ पर पानी पीते और जाते हैं। तो आप इससे समझ सकते हो कि कितना बड़ा, कैसे ये लोग अपने आपस में रहते हैं। एक ही पानी से, एक ही एक ही तालाब से आपको हर तरह के परिंदे और पे, पे, हर तरह के परिंदे और जानवर वहाँ से पानी पीते हुए आपको दिखाई देंगे। एक शेर भी वहीं पानी पिएगा। हमारे इंडिया में फिर भी इतने सारे लोग होने के बावजूद और इतनी अच्छी संस्कृति होने के बावजूद हम भेदभाव करते हैं एक दूसरे के साथ में। वो हो सकता है रिलीजन के मामले में हो सकता है भेदभाव। कभी कभार आप देखोगे कि पुराने ज़माने में होता था कि ब्रिटिशर्स लोग, ब्रिटिशर्स के ज़माने में जो लो कास्ट के जो लोग होते थे उनको पानी देते नहीं थे, उनको कुएं के पास आने देते नहीं थे, मंदिरों में और धार्मिक स्थलों पर उनको जाना मनाही थी, राइट। तो आप देख सकते हो तो कि ये हम अगर देखना देखा जाए तो हम जानवरों से भी ज़्यादा बदतर है, क्योंकि जानवर हमारे से अच्छी तरह से जानते हैं कि वो मिलजुल कर जंगलों में कैसा रहना चाहिए।
तो ये चीज़ें हमें जानवरों से सीखने की ज़रूरत है। It is this unity in diversity that is the basis of both ecological and sustainability and democracy. Diverse, diversity without unity becomes the source of conflict and contest. Hindustan एक ऐसा देश है जहाँ पर आपको हर तरह के लोग दिखाई देंगे, हर तरह के लोग, हर हर तरह के भाषा बोलने वाले, तरह तरह के खान पान और रहन सहन, कपड़ों के मामले में हो और उनके घर के मामले में हो, यानी कि उनका कल्चर, ट्रेडिशन, संस्कृति काफ़ी एक दूसरे से अलग है, लेकिन सारे हिंदुस्तानी एक साथ रहते हैं। तो ये जो भिन्नता है इसे डाइवर्सिटी कहा जाता है। और यूनिटी का मतलब होता है एकजुट। तरह तरह के जो लोग हैं, अगर इनमें यूनिटी ना हो, एकता ना हो, तो ये कॉन्फ्लिक्ट का कारण बन सकती है, यानी झगड़ों का कारण बन सकती है। कुछ ऐसा होना चाहिए कि ये जितने भी लोग हैं जो तरह तरह के बैकग्राउंड से आते हैं, इन्हें एकजुट करने वाले कुछ एक ऐसी ताकत होनी चाहिए। Unity without diversity becomes the ground for external control. इसका मतलब ये है कि आप लोगों ने कभी एक कहानी सुनी होगी दो बिल्लियों की और एक बंदर की। दो बिल्लियाँ जब आपस में लड़ती है एक एक केक के लिए, फिर वहाँ पर बंदर आता है और बंदर धीरे धीरे वो जो केक होता है वो खा लेता है, राइट। और दो लोगों को, दो बिल्लियों को लड़ते हुए छोड़कर चला जाता है वहाँ पर। ठीक उसी तरह से पुराने ज़माने में हमारे साथ ऐसा हुआ था, जब ब्रिटिशर्स आए थे तो ब्रिटिशर्स ने हिंदू मुस्लिम और तरह तरह के रिलीजन, कास्ट, कम्युनिटी कम्युनिटी इनमें झगड़े लगाकर, फूट डालकर उन्होंने हमारे इंडियंस पे कंट्रोल किया। Unity without diversity becomes the forest. Unity without diversity becomes the ground for external control. इसका मतलब है कि बाहर के जो लोग हैं वो हम पर, अगर हम आपस में ही लड़ते झगड़ते रहें तो बाहर के जो लोग होते हैं वो हम पर बहुत आसानी से कब्ज़ा कर सकते हैं। जैसे कि ब्रिटिशर्स, मुग़ल और बहुत सारे अलग और बहुत सारे तरह तरह के यूरोपियंस आकर हिंदुस्तान पे कब्ज़ा किया। ऐसा क्यों मुमकिन था? इसलिए क्योंकि हम में एकता नहीं थी, हम में फूट थी, तो इसका फ़ायदा उठाकर आ, हम पर राज किया। ठीक है, तो ये टैगोर कहना चाहते हैं कि हमें एकता के साथ रहना चाहिए, भले ही हम अलग-अलग बैकग्राउंड से आते हैं, हमारे रिलीजन अलग है, हमारी सोच बूझ अलग है, लेकिन हमें सब हम सब एकजुट होकर रहना चाहिए ताकि हम पर कोई कब्ज़ा ना कर सके या हम पर कोई कंट्रोल ना कर सके। The for the forest, this is true of both nature and culture. ये ये जो पॉलिसी है, जो ये जो सोच है, ये प्रकृति के ऊपर भी लागू होती है और हमारे इंडियन कल्चर के ऊपर भी लागू होते हैं। तो आप अगर मैं यहाँ पर यूनिटी के बारे में बताऊँ तो जंगल में यूनिटी का एग्जाम्पल ये होगा कि कभी कभार ऐसा होता है कि जब शेर आ, किसी भैंसे का शिकार करने की कोशिश करते हैं। नेशनल ज्योग्राफिक चैनल पर और डिस्कवरी चैनल पर आप लोगों ने देखा होगा कि जब एक शेर एक भैंसे के पीछे दौड़ता है तो सारे भैंसे वो शेर को मारने की कोशिश करते हैं। ये ऐसा मुमकिन इसलिए हुआ क्योंकि इन ये जो भैंसे थे, इन भैंसों में एकता थी, इसीलिए अपनी खुद की जान के साथ साथ साथियों, अपने साथियों की जान भी बचा सकते थे। ठीक उसी तरह से vandana shiva और टैगोर हमें ये एक मैसेज देना चाहते हैं कि हम एकजुट होकर रहना चाहिए ताकि बाहरी जो ताकत है वो हम पर कब्जा ना कर सके। The forest is a unity in its diversity and we are united with nature through our relationship with the forest. ये जो एकजुट होने की जो गुण है वो हमें हमारे कल्चर में जंगलों से हासिल हुआ है। In Tagore's writing, the forest was not just the source of knowledge and freedom, it was the source of beauty and joy, of art and aesthetics, of harmony and perfection. हमें जंगलों से सिर्फ नॉलेज ही नहीं मिला, बट हमें जंगलों से बहुत सारे और चीज़ें मिली हैं, जैसे कि ब्यूटी एंड जॉय, खूबसूरती और खुशमिजाजी। हमें जंगलों से कला मिली है और हमें जंगलों से सुकून मिला है और परफेक्शन मिला है। ठीक है, ये सारे गुण भी मिले हैं नॉलेज के साथ साथ। It symbolised the universe. ये जो जंगल है ये अपने आप में एक ब्रह्मांड है। जिस तरह से ब्रह्मांड में आपको बहुत सारे तारे और सूरज और प्लैनेट्स दिखाई देते हैं, उसी तरह से ये जंगल, ये जंगल भी एक तरह का ब्रह्मांड है जहाँ पर आपको वैरायटी मिलेगी। The forest teaches us union and compassion. हमें फॉरेस्ट से बहुत सारी चीज़ें सीखने मिलती है, जैसे कि मैंने बताया था कि आ, हमें फॉरेस्ट से नॉलेज हासिल होता है, हमें फॉरेस्ट से आज़ादी के बारे में काफ़ी मालूमात मिलती है, क्योंकि फॉरेस्ट का मतलब होता है आज़ादी। जंगलों में कोई रोक टोक नहीं होती, जानवरों पर कोई रोक टोक नहीं होती। परिंदे चाहे जिस, जिस भी नदी का, कुएँ का पानी पी सकते हैं और वो चाहे तो किसी भी पेड़ पर जाकर बैठ सकते हैं। और जानवरों के मामले में कोई भी जानवर कहीं पे भी जा सकता है जंगल में, राइट। तो देखा जाए तो जंगल काफ़ी अच्छी चीज़ है रहने के लिए, जानवरों के लिए। और इंसान जो है उसका विपरीत है, या ऐसा कह सकते हैं कि जो इंसान है वो इस मामले में जानवरों, जानवरों के मामले में आ, और जंगल के मामले में काफ़ी ऑपोजिट है, ठीक है, उसका उल्टा है, ऐसा, ऐसा हम कह सकते हैं। The forest teaches us union and compassion. हमें फॉरेस्ट एक साथ रहना सिखाता है और कंपैशन का मतलब होता है यहाँ पर आ, नरम दिली।
जो हमें यहाँ से सीखनी सीखनी चाहिए। The forest also teaches us enoughness. The forest also teaches us enoughness, has a principle of equity, how to enjoy the gifts of nature without exploitation and accumulation. हम लोग क्या करते हैं, जो अमीर इंसान होता है वो हमेशा यही सोचता है कि उसे जितना ज़्यादा पैसा मिले उतना उसके लिए कम है, राइट। लेकिन जानवरों के मामले में ऐसा नहीं होता। हम इंसान क्या करते हैं, आगे हमारे फ्यूचर के लिए हम अनाज इकट्ठा करते हैं, पैसा इकट्ठा करते हैं और बहुत सारी चीज़ें हम संभाल कर रखते हैं ताकि हमें उसे आगे जाकर इस्तेमाल कर सके। लेकिन जानवरों के मामले में ऐसा नहीं होता। आप लोग कभी जानवरों को कुछ अपना खाना जमा करते हुए नहीं देखोगे, पानी जमा करते हुए नहीं देखोगे, राइट। उसे इनफनेस कहते हैं। और दूसरी बात यह है कि आ, एक शेर भी जब शिकार करता है तो वो तभी शिकार करता है जब उसे भूख लगती है। अगर कोई शेर ऐसा हो जो जिसे भूख ही नहीं हो, जिसका पेट पहले से भरा पड़ा हो, तो अगर उसके सामने अगर शिकार भी आ जाए तो वो उसे अटैक नहीं करता। इसे कहते हैं इनफनेस, ठीक है, इसे इनफनेस कहते हैं। लेकिन इसके इसका विपरीत अगर आप देखोगे तो जो इंसान होता है वो जब उसके सामने खाना रखा जाता है तो वो इतना खाना खाता है कि उस ज़रूरत से ज़्यादा खाना खाता है। Has a principle of equity, how to enjoy the gifts of nature without exploitation and accumulation. Tagore quotes from the ancient text written in the forest, Know all that moves in this moving world has enveloped by God, and find enjoyment through renunciation, not through greed of possession. In short मैं अगर ये बताऊँ कि टैगोर का कहना ये है कि अगर आपको खुशी हासिल करनी हो तो हमें जमा करते हुए नहीं जाना चाहिए और जो भी चीज़ें हमें भले वो कम हो लेकिन हमें खुश रहना चाहिए। ग्रीड ऑफ पोजीशन, कभी कभार हम क्या करते हैं कि हमें No species in the forest appropriates the share of another species. Every species sustains itself in cooperation with others. यानी हम इंसान हम इंसानों में ना ये खूबी ज़्यादातर देखी गई है कि ना अक्सर एक इंसान दूसरे इंसान का हक मारता है। जानवरों में बहुत एक दूसरे में काफ़ी मिलजुल कर रहते हैं, उनमें काफ़ी समझदारी होती है। एक जानवर आप कभी ऐसा नहीं देखोगे कि जंगल में एक जानवर दूसरे जानवर का हक मार रहा हो या हक लेने से रोक रहा हो। ऐसा कोई शेर कभी ऐसा नहीं कहेगा कि यहाँ का पानी अब नहीं पीना चाहिए। वो शेर तो खुद तो पानी पिएगा लेकिन हाथी भी वहाँ पर आकर पानी पिएगा और अलग-अलग टाइप के जो जानवर वहाँ पर आकर पानी पिएंगे तालाब में से, ठीक है। तो every species sustains itself in cooperation with others. हर एक जानवर जंगल में एक दूसरे के साथ में कोऑपरेट कर कर वहाँ पर रहता है, एक दूसरे के साथ में मिलजुल कर रहता है। लेकिन हमारे ये एक सबक है हमारी इंसानियत के लिए कि इंसानों को भी इस तरह से रहना ज़रूरी है। इंसानों को भी एक दूसरे को कोऑपरेट करना चाहिए, मदद करना चाहिए। अक्सर देखा गया है कि हर इंसान जब कोई इन, को जब कोई एक आगे बढ़ने की कोशिश करता है तो दूसरा उसका टांग खींचकर उसे नीचे गिराने की कोशिश करता है। ये खूबी आप लोग को जानवरों में नहीं दिखाई देगी। The end of consumerism and accumulation is the beginning of the joy of the living. अगर खुशी की, देखो जब आप कोई चीज़ का अंत करते हो, ये जो आप जमा करते हो ये सब चीज़ें, अगर ये जमा करना आप बंद कर दोगे तो एक शुरुआत, एक नई शुरुआत शुरू होगी और वो होगी ज़िंदगी की खुशी की शुरुआत। The conflict between greed and compassion, conquest and cooperation, violence and harmony that Tagore wrote about continues today. आज भी वो इतने ही असरदार है जैसे वो पहले थी। तो द कॉन्फ्लिक्ट यानी कि ये जो एक वॉर है, ये एक काइंड ऑफ एक जंग जो चल रही है, ग्रीड एंड कंपैशन, ये जो क्वालिटीज़ है compassion, conquest and cooperation, violence and harmony, ये जितने भी है ये सारे के सारे जो खूबियाँ हैं और इन खूबियों के बीच में जो जंग चल रही है वो आज भी जारी है। And it is the forest that can show us the way beyond this conflict. इस जंग के आगे भी और बहुत सारी चीज़ें जिसे हमें जंगल से सीखना ज़रूरी है और वही एक रास्ता है जिससे हम इन सारी चीज़ों से आगे बढ़ सकते हैं। अगर मुझे इसे लाइन टू लाइन समझाना हो तो मुझे हर एक सेंटेंस पे मुझे काफ़ी दस मिनट का बैकग्राउंड आपको समझाना होगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये जो मेरा एक्सप्लेनेशन है last part of this lesson आपको समझ में आ गया होगा। अगर आप लोगों को अगर फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कर कर अपने जो डाउट्स है मुझे पूछ सकते हो। बने रहे बीइंग English Classes के साथ में। तो आज के लिए इतना ही, बने रहे बीइंग English Classes के साथ में। Thank you.